टीन के साथ सुपर एक्स्क्लूजिव इंट्रिवू में विरासा टेक्स पर पीयम मूदी ने कहा है कि जो एक्स्रे की बात कर रहे हैं उनका मतलब घर घर छापा मारना है अनाज के डिब्बे से भी गहने निकाल लिये जाएंगे उन्होंने कहत इसी तरह के मावादी विचार से दुनिया बरबाद है पीयम मूदी ने कॉंगर्स पर सबसे बड़ा प्रहार करते हुए विरासत टेक्स और संपत्थी बढ़वारे को अर्बन नक्सल से जोड़ते हुए कहा कि ये पूरी तरह अर्बन नक्सल का प्रकटी करण है मेरी जिम्मेदारी थी देश के लोगों को जगाने की साइम पिटोडा जी ने जो है इनहरिटेंस टैक्स की बात की जो हम लोगों की जमापुंजी है जब हम अपने लोग पूरा बचाते हैं अपने फैमिली के लिए जब हम उसको अपने आने वाली जनरेशन को देंगे तो उस पर भी टैक्स लगेगा और ये टैक्स बहुत बड़ा टैक्स हो सकता है तो क्या आप कहेंगे कि बीजेपी अगर आएगी तो इस टैक्स को कभी नहीं लागू करेगी भारतिय जनरता पार्टी क्या करेगी हमारे मैनिफेस्टों में साभ हमने लिख करके लाए वह अब उन्होंने कहीं सभूपा छोड़ दिया तो मैं भी जनरता लेके हूंगा ये सवान आपके मुन में कैसे आजाता है भारती जनरता पार्टी की विचारतारा साभ है जी हम अपनी विचारतारा के आधार को कारकमों को ले करके मैनिफेस्टों को ले करके देश के समने जाते हैं कुरपा करके ऐसे महासादों के विचारों को हम पर मंद होगे भाई मोधी जी राहूल गांधी ने एक बात और कही है, वो कहते हैं कि जब वो सरकार अगर उनकी आएगी तो वो एक national x-ray कराएंगे, इसी से जड़ा सवाल है, इसलिए मैं पूछना चाहरा हूँ, एक national x-ray कराएंगे, बात सिर्फ caste census की नहीं है, जो कि वो करते आए हैं, उस पर भ पास किस जाती और किस वर्क के पास क्या है, कितना धन है, कितनी institutions में भागेदारी है, उसके basis पर हम इस पूरे system को redistribute करेंगे, इसको आप कैसे दिखते हैं? सबसे पहले तो, इस देश में जो लोग अपने अप्मो राजनीती के एक्षपर्ट मानते हैं, जो लोग देश के उतार चड़ाव को बड़ी बारी किसे अध्यन करते हैं, सबसे पहले उनका दाइत्व हैं, कि वो ऐसे लोगों को पूछे, कि जीश परिस्थित्यों का वर् असर साल तो आपने राज किया भई, ये मुसीबत के जन्म दाता है, आप हो, और आपने अब तक कि ये बरबादी लाएग क्यों, पहले उनका जबाप मांगो भई, नमबर वन, नमबर टू, एक्षर का मुटलब क्या है जी, मुटलब हर परिवार में जाना, गर-गर चाप के रखे हैं, उसको भी एक्सरे किया जाएगा, उनके गहने ले लिए आएंगे, जमीनों का हिसाब किताब किया जाएगा, और फिर उसको रिडिस्ट्रिबूस करेंगे, ये दुनिया में एक माववादी वीचार ने सब किया हुआ है, दुनिया बरबाद हो चुकी है, ये पूरी तरह अर्बन नक्सल को सोच का सीधा सीधा प्रगड़ी करणा है, और इसलिए मैनी फैस्टों आने के दस दिन ते बाद भी ये जो जमात आए दिन लिख्था पटी करती है न, उनके प्रोटेक्शन में चुप रही है, तब मेरी जिम्मेवारी बन जाती है, कि देश को जगाना कि देखिए आपको लूट रहे कि ये तरकिव हो रही है, और दूसरा पार्ट है, डॉक्टर मनमौन सिंग की वगर उन्हें हर बार कहा है, कि जो भी संपत दियोंगी इस पर पहला अधिकार किसका होगा, तो हिसाब कुदा वो साब है, वो क्या करना चाहते हैं? प्रिदान मंतरी मूदी ने हर सवाल का बेबाकी से जवाब दिया, पीम मूदी का शागा है.